करन कविता हर लिहाज से तुम से चार कदम पीछे है बाक्ग्राउंड, क्लास, एस्पिरेशन, स्टाइल मॉम यह बिंग अनफेर कविता को आपने एक ही मुलाकात में जज़ भी कर लिया I know her mom She, she is a wonderful girl और जहां तक एस्पिरेशन का सवाल है, हम दोनों की एस्पिरेशन एक है अच्छा, और वो क्या है Each other Karan, get out of this emotional floss तुम तो बिल्कुल ऐसी sentimental बाते करे हो, जैसे एक middle class youngster करता है दादी मा के साए में तुम भी ऐसी बाते करने लगे पर हाँ, तुम्हाई दादी मा है कहाँ मैंने आपको बोला थाना mom, she is not feeling too well I forced her to rest मैंने कहा कि मैं मॉम को लेकिया आता हूँ Ramesh, बड़ी मा उठ गई क्या नहीं साम Karan, you've got to be practical तुम्हें अपने career अपने future के बारे में सोचना है Mom, आप कुछ भूल नहीं रही दादी मा भी आपके खिलाफ थी न और दैड तो आपके लिए अपना घर छोड़ने को तो यार हो गए Because he loved you And he believed in you Thank God उन्होने किसी practical बात को importance नहीं दिए I respect your feeling But तुम कविता को दिल से देख रहे हो और मैं दिमाग से Mom, अब आप कविता को दिल की नजर से देखना शुरू कर दीजए क्योंकि अब वो आपकी बहू बनने वाली है Karan, कैसे मैनेज करेगी वो तुमारे साथ तुम दोनों किसे प्राइबट लाइज तो नहीं होगी न तुम्हारे टाइब के इंचे कॉंटाट्स है इंडस्लिस, अंबैसदर्स देर्वाल क्लासी, रिच और फेमस पीपल और जब तुम अमेरिका आओगे तो नैचरली तुम भी उन्हें जाइन करोगे मैं कफिसे सपना देखनी हूँ कि तुम हमारे साथ आके रहोगे कफिपा, तुम्हारी बिसनस में क्या हेल्प कर सकती है वो तो यहां भी कुछ काम नहीं करती करन तो अमेरिका में रहने लाइक नहीं है माम, मैंने शायद पहले ऐसा सोचा था लेकिन अब मैंने डिसाइड कर लिया है मैं अमेरिका नहीं जाओंगा आप बहुत ठकी होंगे मैं आपके लिए अपने हाथों से चाय बनाता हूँ सारी ठकान दूर हो जाएगी कविता को भी दिल की नाजर से देखना शुरू कर दीजे वो आपके बहु बनने वाली है रमेश, रमेश, यह क्या है यह मूर्ति है मूर्ति है यह चीप सी मूर्ति ड्राइंग रूम में क्यो रखी है इतनी अकल तो तुम्हें भी होनी चाहिए ना कि यह ड्राइंग रूम में रखने लाइक नहीं है हटाओ इसे यहां से लेकिन इसे बड़ी मालकिन ने यहां रखा है हमारे कवीता दीदी ने अपने हाथों से बनाया बड़ी मालकिन को बहुत प्संद रही है वापस रख दो इसे खबरदार जो इस मुर्ति को कभी किसीने हाथ लगाया यह यहीं रहेगी कवीता पीटा क्या बात है कुछ नहीं पीटा कुछ तो है क्या बात है बताओ ना अपा वो करन और उनकी मम्मी आए थे करन की मम्मी आए थे अभिना कुछ पताया आ गई उन्होंने पूछा था आप दोनों के बारे में बेटा मुझे पता होता तो मैं वाक के लिए नहीं चाता मुझे भी कहां बताया था करन ने बेटा कैसी लगी तुम्हें करन की मा पापा बात पुछो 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 बेटा पापा अगर दादी जिन्दा होती और आप मा को पहली बार उनसे मिलवानी ले जाते तो वो क्या कहती है मामा की बारे में बेटा तुम्हारी मा को लेकिन अचानक यह सवाल क्यों पूछ रही है करन की ममी ने कुछ कहा तुमसे ममा कुछ लोग बिना कुछ कहे भी बहुत कुछ कहे जाते हैं अच्छे लोग हैं तुम्हें कुछ गलत वमित नहीं हुई नुग कविता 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 बीटे क्या बाते बताओ ना प्लीज पापा शायद मैं करन की ममी को पसंद नहीं आई क्या हुआ बिटा मैंने साक्षी को देखकर समझा कि वो उनकी होने वाली बहु है उन्हें उसे गले से लगा लिया और करन से कहा कि मैंने बिलकुँ ऐसे ही सुंदर बहु का सपना देखा था वो मुझे देखकर जड़ा भी खुश नहीं हुए अधर बर्खा जाएगा मुझे अधर गई हुए बेटा वो जैसे जी बहुत चाहते हूं मेरी बेटी उससे कहीं स्याधा अच्छी है करन तुम्हारे साथ है तुम्हारे चाहता है एक औरत की सबसे बड़ी शक्ति उसके पती का प्यार उसका सहारा है करन तुम्हारे साथ है इस बात का भरोसा तो है न तुह है ममा मुझकर मॉडर्ण के परे सोट नहीं करते है अगर नहीं नहीं अगर नहीं अगर नहीं अगर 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 एक मिनित गौतम हम करन की मार को कल मिल नहीं सके अगर अगर जाकर उनसे एक बार मिल लेना चाहिए तो चली जाओ उन्हें अखेली जाती ठीक नहीं लगूंगी आप पे चलिए न प्लीज उन्हें लोडी पर बुलाना है इस घर में ये कविता की आखरी लोडी है मैं उन्हें फोन कर लोंगा प्लीज प्लीज अगर आप पी एक पर करन की मां से मिल लेती तो अच्छा होता कविता की शादी की तारीख में निकलवानी है आपका होना बहुत जरूरी है मैं अकेली चाती अच्छी लगूंगी किया अब हर काम हम साथ में तो नहीं कर सकते हैं मैं बहुत दोजी हूं तुम चलीगा अगर हम दोनों उने इंवाइट करने नहीं गए तो वो बुरा मान जाएंगे गौतम सिरफ एक घंटा लगेगा गौतम आपकी तबियत खराब है लाओ मैं शेफ कर देते हैं पस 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 गौतम जिद मत करो थोड़ा सोब पस अक्षा, it's okay It's not okay सुबह चार बजे तो उतरा आपका बुखार तो क्यों शेफ करने की क्या जो होते है रहने दोना नहीं रहने दोना तो मुझे अपना हैंसम पती वापिस चाहिए और दूसरा मुझे शुबता है चार दिन से शेफ नहीं किया आपने क्या होगा क्या हो पापा शेफ कर दाथ कट गया ममा जल्दी आईए कोई अंटिसेप्रिक लेकर आएए पापा कूँ बलेट से कट लग गया है क्या होगा? दर दूरा ना पापा अब ही लाई लिचे में दवाई लगा दू हाथ तो हट आईए मैं बर्फ लेकर आते हूँ पापा ये क्या चल क्या राया आप दोनों के बीच आपको क्या लगा मैं समझते नहीं हूँ पापा आपके माते की हर शेकन को पहचानती हूँ गै और ममा आप तुमेरी सबसे अच्छी सहली है आपने क्यों नहीं बताई मुझे अपनी परिशानी पापा आजकर हमेशा गुस्य में रहते है और ममा आप पिलकुल सहमी सहमी सी इस घर की तो जैसे हसी ही गुम हो गई है आप लोग कही करन की ममी को लेकर तो परिशान नहीं है अगर हाँ तो प्लीज मैं सब कुछ समार लोगी आप प्रॉमिस बस मुझे मेरे मेरे ममा अची मेरे मेरे पापा की हासी वाकर चाहिए तुम इसको आप आप पिल चाहिए वासी रोते नहीं बात कुछ में नहीं थिया और तुमने पेटा मैं तो बस शेव कर रहा था यह सोच कर कि तुमारा हैंसम पपा तुमारी ममा को लेकर करन के घर चाहेंगे एक दम सूटेड बूटेड और वहां उसकी वो पॉरन डिटन मा है न वो भी बस देखती रह जाएगे उन सब को लोडी को इंवाइट कर लाए न देखो न don't cry Hello my dear dear sister welcome back to India come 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 Welcome vagaira tu thik hai hai, why not taking a airport? Oh I am really sorry Roma, ցh zaduri klam पड़ा था, I just had to go हाँ अच्किल बहुत काम कर रहे हो ना तुम बहुत अच्छे अच्छे काम कर रहे हो कोई marriage bureau तो नहीं कोल लिया है तुमने मैं मैं कुछ समझा नहीं रो ना अगर तुमने थोड़ी भी समझ होती तो बात ही क्या थी करन के लिए कविता का रिष्टा तुम ही लाई थे ना हाँ भाई मैं ही लाया था तुम भी कविता को एक बास देख लोगी न तो बस देख चुकी हूँ मैं अश्कूर एन आम वेरी डिसपॉइंटेड ये लड़की चुनी है तुमने करन के लिए कविता बहुत अच्छी लड़की है तो होगी अच्छी लड़की आम प्रेश्निंग दैन पर ये बताओ कि करन के लाएक किस लिहाद से लगी वो तुम्हें हर लिहाद से रोमा हर लिहाद से और करन की दादी मा को भी कविता बहुत पसंद है वही तो करन के सामने दिहाती लगती है तुमने क्या सोचा था मुझे करन के लिए कोई बच्चे पैदा करने वाली मशीन चाहिए नहीं मिलेनियम में आने वाले हम लोग और तु एटीं सेंचुरी की लड़की लेके आयो करन के लिए करन के लिए कितनी अच्छी लड़के ढूंड लाया है ये एमन जरा मेराजी को फोन कर दोड़के लिए करन के लिए कितनी अच्छी लड़के ढूंड लाया है ये एमन जरा मेराजी को फोन करो सगाई के बाद तीन मेहने यू निकल जाएंगे शादी की तारिक भी तो पक्की करनी है हलो हां बोल रही हूं अरे हम तो आपी के बारे में बात कर रहे थे कभी था के पापा है हां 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 आजाओ हां मैं तो घर पर ही हूँ रोमा भी है ठीकर ठीकर आजाओ लोग वो खुद ही आ रहे हैं मेरी एक तमना पूरी हो गया इस घर को मेरी पसंद की बहु में गया इस इस घर का रहा कराए हुए मुझा दूशत नश्तर में सिस्टरो मय एट मेरी इसरो मैं उस संदनजी नहीं सबसे लगता है कल रात हमारे घर आए हम दोनों में से कोई भी वहा नहीं था तो क्या हुआ अब में लिये हैं बैठो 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 ये सब क्या है वाइब इस फॉमालिटी जी तो रीट है हम आपके घर खाली हाथ कैसे आ सकते थे भला रूमा क्या तुम जानती हो हमारे गौतम साब बंबई के सबसे बड़े वकीलों में से एक हैं ओ आट्स वेरी गुड़ अमेरिका में हमें हमेशा लॉयस की जरुरत पढ़ती रहती है यहां तो वकील बहुत पैसे बनाते हैं हमारे कॉर्फरेट लॉयस के बिल तो ओमाइग गौड अहां तो वेटे आज इस समय कैसे आना हुआ जी वो कल रात हम रूमा जी से मिल नहीं पाए और फिकल लोडी भी है हम दोनों आप सभी लोगों को लोडी के लिए इंवाइट करने हैं आप लोग आईए का प्ली अहां क्यों नहीं जरूर आएंगे वैसे भी कवीता से मिलने का बहुत मन कर रहा है कवीता भी आप सबको बहुत याद करती है उसने आप सबको नमस्ते भीजी भगवान खुश रखे उसे बड़ी अच्छी है हम सोच रहे थे कि तीन महीने पूरी होने को आएं सगाई के बाद तो क्यों नहीं शादी की तारीक निखा लिजाए लोग आज सुभए मैं भी यही कह रहे थी है मन से क्यों है मन जी हाँ मैं शुब काम में देरी नहीं होनी जाए आज ये पंडी जी से मिलकर शादी का मुरत निकल वालो एक मिनट माजी गौतम जी एक प्रॉब्लम है जी क्या प्रॉब्लम है एक्चली कारण के बापा इन दिनों बहुत बिजी है एक नए प्रॉजेक्ट में फासिए कम से कम दोड़ाई महीने तो लगी जाएंगे और आप तो जानते हैं कारण हमारा एक लौता बेटा है वो सरुष्ट शादी में शामिल होना चाहेंगे तो ठीक है फिर थोड़े दिनों के बाद की तारीक निकाल लेए कोई भी देट निकालने से पहले मैं उनसे बाद सुरू करना चाहूँगी उनके प्रॉजेक्ट में कितना टाइम लगेगा और बिलीव में इस प्रॉजेक्ट में कम ते कम दो धाई महीने तो लगी जाएंगे हलो आपको देखते ही मैं समझ गया था क्या आप और भावी जी कुछ परेशान नजर आ रहे हैं आप बिल्कुल चिंता मत बीजिये जी जाजी के अमेरिका से वापस लॉटने का प्रोग्रम पता लगते ही हम तारीक टैक कर देंगे आप बिल्कुल निश्चिंत रहे हैं हाँ ठीक है मुझे फिर मिलते हैं ओके ओके बाई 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 अंकल इस दर अनिफिंग फो में अपस में खास काम नहीं है तुम घर जाना चाती है जा सकती है अंकल आपने मेरी तरफ देकर उसके रहना क्यों बंद कर दिया है अंकल यह सब कुछ मुझे से बर्दाश नहीं होता है मैं नहीं सैंग कर सकती हूँ यह सब कुछ आंकल मेरा कसूर क्या है कि अब मुझे से मुझे फेर रहे हैं अंकल याद है उसी दिन आपने मुझे से गले लगा कर यह कहा था कि तुम अकेली नहीं हो कि तुम्हारे माबाप नहीं है तो क्या हुआ मैं हूँ हाद से मैं तुम्हारा पापा हूँ और रक्षा रक्षा तुम्हारी माँ है अगर अगर आपने मुझे पेटी माना है तो आप मेरे पापा है और रक्षा मेरी माँ है तो आप मुझसे मुझ क्यों भेख रहे हैं? मेरी समझ पर नहीं होता है कि मेरा कसूर क्या है आखिर अगर मैं नाचाइस उलाद हूँ अंचाई उलाद हूँ मेरी माने मुझे पैदा होते ही छोड़ दिया आप मुझे यार लेकर आए अपने घर पे रखा तुम मुझे पता है इसमे मेरा क्या कसूर है आप मुझे क्यों साजा दे रहे है अगर अगर आपकी बीरी मेरी मा है तो मैं क्या करूँ क्या करूँ मैं तुम अगर आपकी आप्स अगर चैनल क्या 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 आपकी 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 झाल झाल